आज हम लोग इस वीडियो में छोटे बच्चों में दी जाने वाली एक oral suspension drop Dolo drops के बारे में पूरा डिटेल्स में बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Dolo drop micro labs limited company की दवा है। बात कर लेते हैं इसके कॉम्पोजिशन के बारे में। तो इसमें paracetamol 100 mg पर एक एमएल होता है, यानी आप अगर बच्चे को एक एमएल का डोज दे रहे हैं तो उसको paracetamol 100 mg मिल रहा है। चलिए इसके फायदे के बारे में जानते हैं। दोस्तों, dolo ड्रॉप छोटे बच्चों में दी जाने वाली एक कॉमन पेन किलर दवा है और इसका उपयोग बच्चों के बुखार को कम करने के लिए किया जाता है, यानी शरीर के तापमान को डाउन करने के लिए किया जाता है। जनरली बुखार होने पर शरीर में कई प्रकार के दर्द भी होने लगते हैं, तो दर्द से छुटकारा दिलाने के लिए भी इस ड्रॉप का यूज किया जाता है। अब दर्द में दोस्तों बच्चों को कई प्रकार का दर्द हो सकता है, जैसे उसके गले में दर्द हो सकता है, दांतों में दर्द हो सकता है, उसके मसल यानी मांसपेशियों में दर्द हो सकता है, हेडेक यानी सिर दर्द हो सकता है, उसके जोड़ों में दर्द हो सकता है। तो इतने सारे दर्द को ये दवा कंट्रोल करने का काम करती है। साथ ही ये दवा कई हद तक मलेरिया, चिकनगुनिया, वृषण में सूजन और गले में खराश जैसी प्रॉब्लम को भी कंट्रोल करने का काम करती है। दोस्तों, ये दवा ब्रेन से निकलने वाले कुछ ऐसे केमिकल यानी रसायन को ब्लॉक करता है जिससे दर्द बुखार उत्पन्न होता है। डॉक्टर इस दवा के साथ बच्चे की बीमारी की कंडीशन को देखते हुए एंटीबायोटिक की दवा भी दे सकते हैं। बात करते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो इसके साइड इफ़ेक्ट है जी मचलना, दस्त की प्रॉब्लम होना, खट्टी डकार आना या फिर उल्टी हो जाना, इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, लेकिन रेयर है, जल्दी होते नहीं हैं। होने से डॉक्टर से ज़रूर इस बारे में बात करिएगा। चलिए बात करते हैं इसके डोजेज यानी इसके खुराक के बारे में। तो इसका फाइनल डिसाइड डॉक्टर करते हैं और ये बच्चे के वजन और उसकी बीमारी की स्थिति पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर हम लोग इसके जनरल डोज की बात करें तो इसे सुबह और शाम दोनों टाइम बच्चे को कुछ खिलाने के बाद अगर एक से तीन महीने तक की उम्र का बच्चा है तो उसे 0.6 ml से 0.8 ml dropper की सहायता से माप कर पिलाना है। वहीं अगर तीन महीने से नौ महीने तक की उम्र का बच्चा है तो उसे 0.8 ml से 1.2 ml माप कर पिलाना है। और अगर 9 महीने से 12 महीने तक की उम्र का बच्चा है तो उसे 1.2 ml से 1.5 ml पिलाना है। दवा को जब भी पिलाएं दवा के शीशी को अच्छे से सेक कर ले, यानी अच्छे से हिलाकर मिला ले। अगर बच्चे का बुखार बहुत ज़्यादा है तो आप छः छः घंटे के अंतराल में दवा दे सकते हैं। दोस्तों, एक कन्फ्यूजन हो जाता है कि मार्केट में dolo ड्रॉप के नाम से दवा का कई पैकिंग बना हुआ है, कई डिजाइन है, सब डिजाइन और पैकिंग अलग अलग है। तो ये देखकर आपको कन्फ्यूज नहीं होना है, आप कौन सा भी dolo ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें paracetamol 100 mg रहता है। और अगर मार्केट में आपको dolo drops की ब्रांड नेम वाली दवा ना मिले तो आप paracetamol 100 mg पर एक ml की कॉम्पोजिशन वाली कोई दूसरी ब्रांड्स की दवा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से जुड़ी हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।